नमस्कार दोस्तों, आपका अपने YouTube channel Swara Unacademy classes पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम अध्ययन करेंगे Saifai paramedical प्रवेश परीक्षा के model Paper जीव विज्ञान के बारे में, Biology, जिसमें हम थर्टी फोर क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए देखते हैं इस model Paper का फर्स्ट क्वेश्चन। कौन एक जीवित जीवाश्म कहलाता है? जिंकगो। इसका सही ऑप्शन है ए। क्वेश्चन नंबर सेकंड, संसार का सबसे छोटा पुष्प कौन सा है? ऑप्शन नंबर इसका भी ए सही है, वुल्फिया। क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, वह पौधे जिनमें कभी पुष्प नहीं बनते हैं क्या कहलाते हैं? Option number A cryptogams, B angiosperm, C gymnosperm, D इनमें से कोई नहीं। थर्ड क्वेश्चन का राइट आंसर है A cryptogams. Question number four, आलू का खाने योग्य भाग होता है। इसका सही ऑप्शन है सी तना। क्वेश्चन नंबर सिक्स, बरगद के पेड़ के तने से लटकने वाली मोटी जड़ें कहलाती हैं। देखते हैं इसका कौन सा ऑप्शन सही है। ऑप्शन नंबर सिक्स का सी स्तंभ मूल, स्तंभ मूल जो कि सही ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर सेवन, जड़ें विकसित होती हैं तने से, पत्ती से, प्रांकुर से, मूलांकुर से। इसका सही ऑप्शन है डी। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से कौन सा एक जड़ नहीं है? इसका राइट ऑप्शन है सी आलू। अगला नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं, श्वसन मूल मिलती है। इसका सही ऑप्शन है ए। क्वेश्चन नंबर टेन, निम्न में बैक्टीरिया से फैलने वाला रोग है। इसका सही ऑप्शन है चेचक। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, सिल्वीकल्चर वनस्पति विज्ञान की वह शाखा है जिसमें वर्णन होता है। इसका सही ऑप्शन है डी। किस वर्ग के, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किस वर्ग के पौधों में बीज बनते हैं परंतु बीज नग्न रूप में पौधे पर लगे रहते हैं? इसका सही ऑप्शन है जिम्नोस्पर्म। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बीजों की प्रकृति किसमें उत्पन्न हुई है? इसका सही ऑप्शन है सी टेरिडोफाइट्स। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, जापान में लोग किस लाइकेन को सब्जी के रूप में खाते हैं? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही ऑप्शन है बी इंडोकार्पन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, खाली चट्टानों पर उगने वाले लाइकेन को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? इसका ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर फिफ्टीन का राइट ऑप्शन है सेक्सीकोल्स। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, गोबर पर उगने वाले कवक कहलाते हैं। गोबर पर उगने वाले कवक कहलाते हैं। आइए देखते हैं, ऑप्शन नंबर सिक्सटीन का डी ऑप्शन सही है, क्रोपोफिलस। आइए देखते हैं सेवनटीन क्वेश्चन, सभी कवक सदैव होते हैं। इसका ऑप्शन नंबर सी सही है, विविध पोषी। आइए अगले ऑप्शन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन, अगर अगर किससे प्राप्त होता है? इसका सही ऑप्शन है शैवाल। इसका सही ऑप्शन है शैवाल। केल्प प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, इसका सही ऑप्शन है बी समुद्री शैवालों से। समुद्री शैवालों से केल्प प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, जंतुओं में होने वाली फूट एंड माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होती है? इसका ऑप्शन है ए विषाणु, बी प्रोटोजोआ, सी जीवाणु, डी ये सभी। इस ट्वेंटी क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए विषाणु। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी फर्स्ट, खसरा निम्नलिखित संक्रमण के कारण होता है। इसका सही ऑप्शन है सी विषाणु के कारण होता है। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, निम्नलिखित में से किसमें एंजाइम्स नहीं होते हैं? ए विषाणु, बी जीवाणु, सी शैवाल, जी लाई, D lichen. Question number twenty two का राइट ऑप्शन है ए विषाणु। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु के कारण होता है? ए मलेरिया, यक्ष्मा, सी चेचक, पीलिया। इसका राइट ऑप्शन है सी चेचक। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, टिक्का रोग किसमें होता है? ज्वार, गन्ना, चावल, मूंगफली। इसका राइट ऑप्शन डी मूंगफली में। निम्नलिखित में से कौन स्वपोषी होता है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का राइट ऑप्शन है ए शैवाल।
आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, सर्वप्रथम विषाणु की खोज किसने की? इवानोवस्की। इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, निम्नलिखित में से किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? Virus, बैक्टीरिया, nematode, protozoa. Question number twenty seven का सही ऑप्शन है बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, निम्न में से सबसे छोटा जीव है? इसका सही ऑप्शन है माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? इसका सही आंसर है बी, तपेदिक। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी, जीवाणुओं की साधारण आकृति क्या होती है? इसका सही ऑप्शन है सी, क्षणरूपी। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, जीवाणुओं की खोज सर्वप्रथम किसने की? जीवाणुओं की खोज सर्वप्रथम किसने की? Option number A Robert Koch, B Louis Pasteur, C Leeuwenhoek, D Robert Hooke. Option number इसका सी सही है, ल्यूवेनहॉक। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, द्विनाम पद्धति के प्रतिपालक हैं। A option Darwin, Theophrastus, Linnaeus, Hippocrates. Thirty two का राइट आंसर है सी, लीनियस। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, साबूदाना किससे बनाया जाता है? इसका सही ऑप्शन है, इसका सही ऑप्शन है डी। अब देखते हैं इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन थर्टी फोर, सूक्ष्म जीव मिलते हैं रेतली मिट्टी में, लवण युक्त पानी में, दलदल भूमि में, इन सभी में। सूक्ष्म जीव इन सभी में मिलते हैं, रेतली मिट्टी में, लवण युक्त पानी में, दलदल भूमि में। आज बस इतना ही। अब हम मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के नमस्कार।